बड़े राज्यों की 11 बड़ी खबरें। शुरुआत करते हैं पंजाब से, जहाँ ड्रोन में फिर घुसपैठ की कोशिश की गई है और बीएसएफ ने पाकिस्तानी को मार गिराया है। इस खबर की पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रिया।
जी, धन्यवाद निहारिका। यहाँ पर आपको बता दें कि सबसे पहले पंजाब की बात करते हैं कि अब पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर ड्रोन देखे जा रहे थे लगातार और बीएसएफ जो थी लगातार कोशिश कर रही थी कि इस ड्रोन के बारे में पता चले कि ये पाकिस्तान की साइड से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं और साथ ही साथ इन ड्रोन से कोई हथियार तो नहीं गिराए जा रहे या फिर किस वजह से ये ड्रोन्स वहाँ पर आ रहे हैं। तो इसके बारे में फिलहाल जाँच जो है वो जारी है, कोई ऐसी बात सामने नहीं आई है। वहीं अब ड्रोन के बाद पाकिस्तान में फिर से घुसपैठ की कोशिश की गई है। बीएसएफ ने कल यहाँ पर अटारी सेक्टर अटारी सेक्टर से भारतीय सीमा में दाखिल होने की कोशिश कर रहे एक पाकिस्तानी को यहाँ पर ढेर कर दिया है, मार गिराया है उसे। और जानकारी के अनुसार कल देर शाम को एक पाकिस्तानी भारतीय सीमा की तरफ आ रहा था और उस वक्त वहाँ पर बीएसएफ के जवानों ने जब उसको आवाज लगाई और उसे ललकारा तो वो वापस भागने लगा, क्योंकि शाम के वक्त धुंध ज्यादा हो जाती है तो उस वक्त आतंकी कोशिश करते हैं कि वो जल, मौका देखकर जल्दी से बॉर्डर के इस पार आ जाएं। तो उस वक्त जब वो वापस भागने लगा तब बीएसएफ के जवानों यहाँ पर उस पर फायरिंग करी और उसमें वो ढेर हो गया। उसके बाद जब उसकी तलाशी ली गई तो वह उसके पास से पाकिस्तानी करेंसी मिली है और साथ ही साथ एक मोबाइल भी मिला है। फिलहाल इस मामले में जांच की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि पता लगे कि किसने भेजा था या किस उद्देश्य से वो इस साइड आ रहा था। वहीं आपको बता दें कि एंटी ड्रोन एक सिस्टम बनाया जा रहा है, क्योंकि लगातार ड्रोन जो है वो पाकिस्तान से भारत की सीमा पर आने की कोशिश कर रहे हैं और निगरानी रखने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है। तो उसके लिए एक एंटी एंटी ड्रोन सिस्टम बनाया जा रहा है ताकि जो जितने भी ड्रोन हैं उनको हवा में ही खत्म कर दिया जाए और वो बिल्कुल भी बॉर्डर के इस पार ना आ सकें। तो लगातार बीएसएफ कोशिश कर रहा है कि भारत की सीमा पर सुरक्षा जो है वो कड़ी की जाए और ये भी कोशिश कर रहा है कि सुरक्षा के।